पाकिस्तान को अलग थलग करने की कोशिशों में लगा है तो वहीं देश में चीनी सामानों के वहिशकार का माहौल बना हुआ है ऐसे में सरकार ने चीनी उत्पादों के वहिशकार को लेकर किसी भी आधिकारिक टिपड़ी से साफ इंकार कर दिया है दरसल प्रदानमदी नरेन मोदी और चीन के राष्ट पती शे जिन पिंग के बीच कोई प्रखशी बैठक के बारे में बताते हुए विदेश मंतुराले के प्रवक्ता विकास वरूप ने कहा कि सबसे पहले मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि चीन के उत्पादों के बाहिश मसमों पर चर्चा और व्यापार एवं सायोग को बढ़ावा देने के लिए कार्रेय यूजना बनाये जाने की उम्मी जदाई है आपको बदा दे कि ओरी हमले और सचकल स्टाइक के बाद देश में पाकिस्तान के खिलाफ लोगों का घुसा फूट पड़ा है और पाकिस्तान की हमायत करने वाले चीन का विरोध करने के लिए सोशल मीडिया पर वहां के निर्मित सामानों के बाहिशकार की देश में मुहिन छेड़ दी गई है जी हाँ ये बात सही है कि सस्ते होने के वज़े से जादा तरुप भोगता देशी सामान के बजाए चीनी उत्पादों पर निर्बर है और अब सरकार ने भी साफ कर दिया है कि उसका अरादा चीनी सामानों पर पाबंदी लगाने का नहीं है देखते रहें टीबी लाइफ